कि नमस्कार सासन सप्ता से जुड़ी काना फूसी और गपसप से जुड़े इस कायरक्रम में आपका एक बार फिर से स्वागत है तो चलिए सुरू करते हैं पावार सेंटर कि उत्तर प्रदेश में मंतरियों और सरकार के बीच इस्तिती यह है कि जैसे जैसे दवा की मर्ज बढ़ता गया मामला मंतरियों और अपसरों के बीच तनातनी से जुड़ा है विलोधा भासी खबरों से जुड़ा है जितका दौर लगातार जारी है उत्तर प्रदेश में कुछ ऐसे भी भाग हैं जिनके साब तोर पर मंत्रियों और प्रमुक्सचियों के बीच अनबन की सिकायतें आती रहती हैं लेकिन योगी पार्टू में अधिकारी और ज्यादा मजबूत होकर उभरे हैं वो अपने मंत्रियों पर भारी पड़ रहे हैं तबादलों को लेकर सबसे पहले जो भी बाद आया वो साथ भिवाग में आया और जिसकी प्रदिनामी पूरे प्रदेश में हुई ब्रजेश पाठक और अमित मोहन प्रसाद जो अपर मुक्सचियों है साथ भिवाग के इनको लेकर तमाम तरह की चर्चाएं चली माना यह गया कि जो थोक के भाव में हजारों तमादले हुए वो मंत्री की मिरा सहमत के हुए अंधेरे में रख कर किये गए और उनको रद किया जाएगा दीरे दीरे वो रद होना सुरू भी हुए लेकिन इस्तिती वही रही कि प्रभुख सचियों अपनी जगा पर कायम है इतना ही नहीं सिचाई भीवाग में मंत्री ने स्तीफा तक दे दिया राज मंत्री ने अपने प्रभुख सचियों के नाम पर विजिली में आई है जहां पर मंत्री अर्विंद कुमार शर्मा और यूपी-पी-सियल के चेर मैन एम देवराज से वह संतुष्ट नहीं अब इसके बाद नंबर आता है आपकारी महक में का जहां पर संजेभूस रेड़ी ने मनमानियों की एक नई कहानी लिख दी है जहां पर पर मुख सचियों अपने आपको मंत्री समझ बैठा है पीड़ोडी के तबादले भी आपकी नजर में हैं चर्चा में हैं वहां भी तालमेल का अभाव मंत्री और प्रमुख सचियों के बीच साफ देखा जा सकता है कितने सारे महक में हैं कितने सारे नाम हैं लेकिन सवाल यह उठता है कि आखिर सरकार बदलाव क्यों नहीं कर पा रही है जो अपसर सीधे सरकार से निर्देश प्राव करते हों वह सभावविक है कि मंत्रीयों को कम दर्जे का आखिएंग और यही वजा है कि मंत्रीयों की तिल लिटों जादा प्ैज़ चल रही हैं बीजेपी प्रेаст कमांद तक वो लेकर जाते हैं ब्यूरोक्रेशि के सुनहरे दिन चल रहे हैं दिन मंत्रियों के न चाहते हुए भी टिप्टी सीम के भी न चाहते वह वो पूरा आनंद ले रही है और मनमाने विधंग से ब्भाग चला रहे क्या प्रमुक्षचियों के अधिकार मंत्रियों से ज्यादा है या वो इस अधिकार का बेजा इस्तेमाल कर रहे हैं और अगर बेजा कर रहे हैं तो किसके दम पर कर रहे हैं बहुत सारी बाते खुली किताब की तरह हैं लेकिन कहने वाला कोई नहीं सरकार नहीं नहीं है पांच महीने हुआ है जो सियासत में इस चुन कराएं हैं इस पत पर पहुंचे हैं वो सायदा पंगा लेना नहीं चाहते हैं वो इंतजार करते हैं वो उचित फोरम पर अपनी बा लोग सराम माफ्याओं को महमामंडित करते चले आ रहे हैं जो लोग अपने मंतरियों के उनके अधिकारों का थेंगा दिखा रहे हैं उन पर ये सरकार कारवाई करती है क्योंकि कारवाई तो आज नहीं तो कल करनी पड़ेगी ये मामला बहुत लंबे समय तक नहीं खीचा जा